नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, घर में पेड़ पौधे लगाने का शौक अधिकतर लोगों को होता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार पेड़ पौधे न सिर्फ घर का वातावरण शुद्ध करते हैं, बल्कि जीवन में खुशियां भी लाते हैं। दोस्तों, कुछ ऐसे पौधे हैं जो घर में सुख समृद्धि लाने वाले माने जाते हैं। वहीं दोस्तों, कुछ ऐसे पौधे भी होते हैं जो घर में गरीबी लाने का काम करते हैं। दोस्तों, आज के वीडियो में हम उन दोनों तरह के पौधों के बारे में बताने वाले हैं। तो आइए दोस्तों, पहले जान लेते हैं उन पौधों के बारे में जो अगर आप घर में लगाते हैं तो यकीनन परिवार के लोगों की तरक्की शुरू हो जाती है। आइए जान लेते हैं उन्हीं पांच पौधों के बारे में सबसे पहले। लेकिन दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए अब शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, नंबर एक, तुलसी। ये पौधा आमतौर पर सभी के घर में पाया जाता है। तुलसी का सेवन सेहत के लिहाज से तो फायदेमंद होता ही है, साथ ही इसे घर में लगाने से सुख समृद्धि भी आती है। लेकिन अगर घर में तुलसी का पौधा है तो कुछ खास बातों को ध्यान जरूर रखना चाहिए। इसकी विधिवत पूजा करनी चाहिए। इसे कभी भी दक्षिण दिशा में नहीं रखना चाहिए। इसे लगाने का सही स्थान पूरब दिशा या ईशान कोण माना जाता है। दोस्तों, रविवार के दिन तुलसी को नहीं छुआ जाता है। दोस्तों, नंबर दो, शमी। इस पौधे का संबंध शनि देव से माना जाता है। ये पौधा घर की बाईं ओर ही लगाना चाहिए। साथ ही इसकी विधिवत पूजा भी करनी चाहिए। ऐसा माना जाता है कि इस पौधे को लगाने से घर में कभी भी धन धान्य की कमी नहीं होती है। वास्तु दोष दूर होते हैं और इसके साथ ही शनि ग्रह भी बलवान होता है। दोस्तों, नंबर तीन, हल्दी। इस पौधे को घर में लगाना बहुत शुभ माना जाता है। इसे लगाने के लिए सबसे अच्छी जगह उत्तर या पूरब दिशा मानी जाती है। इस पौधे की रोजाना पूजा करने से सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। दोस्तों, ये पौधा घर से नकारात्मक ऊर्जा को दूर करता है।
दोस्तों, नंबर चार, मनी ट्री या क्रसुला, इसे जेड प्लांट भी कहते हैं। ऐसा माना जाता है इसे घर में लगाने से धन की प्राप्ति होती है। इसे गेट के प्रवेश द्वार पर अंदर की तरफ़ स्थापित किया जाना चाहिए। इस पौधे को धूप या छांव में कहीं भी लगाया जा सकता है। ये धन को अपनी ओर आकर्षित करता है। और दोस्तों, नंबर पांच, बांस के पौधे। वास्तु के अनुसार घर में बांस के पौधे लगाने से सुख समृद्धि आती है। बांस के छोटे छोटे पौधे को लाल धागे में बांधकर उत्तर पूरब या उत्तर दिशा में रखने से आर्थिक उन्नति होती है। दोस्तों, वास्तु के अनुसार बांस के छह डंठल धन को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। आइए दोस्तों, अब उन पौधों के बारे में जान लेते हैं जो भूल कर भी हमें घर में नहीं लगाना चाहिए। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं बेर के पौधे की। बेर के फल खाने में भले ही बेहद स्वादिष्ट होते हैं, लेकिन इसका पेड़ घर में लगाना किसी मुसीबत को दावत देने से कम नहीं है, क्योंकि जिस तरह से बेर के पेड़ में लगे कांटे इसे उलझा हुआ बनाते हैं, उसी तरह इसके घर में रखने से नकारात्मकता आती है। बेर के पेड़ को लगाने से आर्थिक नुकसान होता है, इससे घर में पैसा नहीं टिकता है और मां लक्ष्मी का वास नहीं होता है। दोस्तों, घर में बोनसाई का पौधा लगाना भी अशुभ माना जाता है। फेंगशुई के अनुसार यह शुभता का प्रतीक नहीं है। दोस्तों, धार्मिक शास्त्रों के अनुसार बेंसोई का पेड़ घर में लगाने से मां लक्ष्मी नाराज हो जाती है और घर से चली जाती है। दोस्तों, जिन घरों में इमली का पेड़ लगा होता है, वहां रहने वाले लोगों की कभी तरक्की नहीं होती है। इससे परिवार के सदस्यों के स्वास्थ्य पर भी बुरा असर पड़ता है। इसलिए दोस्तों, भूल कर भी आप घर में इमली का पौधे ना लगाएं। इससे घर में नकारात्मक ऊर्जाओं का वास होता है। ऐसे घरों में भूत प्रेत एवं बुरे सायों का वास हो जाता है। तो भूल कर भी दोस्तों इन पौधों को आप घर में अपने ना लगाएं। तो आज के वीडियो में दोस्तों इतना ही। वीडियो में दी गई जानकारी वास्तुशास्त्र पर आधारित है। ये यूट्यूब चैनल इस जा, जिस जानकारी की सत्यता की पुष्टि नहीं करता है। इसे अमल में लाने से पहले आप इस क्षेत्र के किसी विशेषज्ञ से सलाह मशविरा अवश्य ले लें। तो मैं मिलता हूं अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए good bye and thanks for watching my video.